Saudi अरब के दौरे पर पहुंची भारत की महिला और अल्पसंख्यक मामलों की मंत्री smriti irani ने मुसलमानों के लिए सबसे पवित्र शहरों में शुमार Medina का दौरा किया है। माना जा रहा है कि ऐसा पहली बार हुआ है जब Medina शहर में एक गैर Muslim भारतीय प्रतिनिधिमंडल पहुंचा हो। यही नहीं, smriti irani ने इस दौरान हिजाब भी नहीं पहन रखा था। अपने इस्लामिक कानूनों के लिए चर्चित सऊदी अरब में smriti irani के Medina शहर पहुंचने को ऐतिहासिक माना जा रहा है। smriti irani ने भारतीय हज यात्रियों के लिए की जा रही सुविधाओं का जायजा लिया। इसे भारतीय कूटनीति की बड़ी जीत मान रहे हैं। सऊदी अरब के प्रिंस ने Medina शहर को गैर मुसलमानों के लिए भी साल 2021 में खोला था। smriti irani ने एक्स पर लिखा कि मैंने आज Medina की ऐतिहासिक यात्रा की। इस्लाम के सबसे पवित्र शहरों में से एक में पैगंबर की मस्जिद अल मस्जिद अल नबवी, उहूद के पहाड़ और पहली इस्लामी मस्जिद कुबा की यात्रा शामिल है। उन्होंने कहा कि इस दौरान उन्हें इस्लाम की शुरुआत के बारे में जानने का मौका मिला। smriti irani के साथ विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन भी शामिल थे। एक आधिकारिक प्रवक्ता ने अपने बयान में बताया कि ये अपने आप में बहुत उल्लेखनीय और अप्रत्याशित घटनाक्रम था। Medina में ये पहला गैर Muslim प्रतिनिधिमंडल था जिसका इस पवित्र शहर में स्वागत किया गया। उन्होंने कहा कि ये भारत और सऊदी अरब के बीच बेहतरीन संबंधों को दर्शाता है। इससे पहले smriti irani ने सऊदी अरब के साथ हज 2024 को लेकर द्विपक्षीय समझौता किया था। इसके तहत अब भारतीय हज यात्रियों का कुल कोटा 1,75,025 तक पहुंच गया है। इसके अलावा smriti irani ने उमरा के लिए सऊदी अरब गए भारतीय लोगों के साथ मुलाकात की। भारतीय मंत्री ने हजारों की तादाद में आने वाले भारतीय हज यात्रियों के लिए अच्छी सुविधाएं देने की प्रतिबद्धता जताई है। इसके अलावा smriti irani अल बलाद जद्दा गईं, जो यूनेस्को का विश्व विरासत सूची में शामिल है। सऊदी अरब ने Medina में गैर Muslim दल को जाने की अनुमति देकर अभूतपूर्व रवैया अपनाया है। Medina इस्लाम धर्म को मानने वाले करोड़ों लोगों के लिए दो सबसे पवित्र शहरों में से एक में है। दुनिया भर में मुसलमानों के लिए ये एक महत्वपूर्ण शहर है। Medina शहर सऊदी अरब के हेजाज इलाके में शामिल है। Medina वो शहर है जहां पर पैगंबर मोहम्मद प्रवास करते थे। यहीं से इस्लामिक कैलेंडर की शुरुआत मानी जाती है। smriti irani अल मस्जिद अल नबवी के बाहरी दीवारों के पास तक गई। इसके बाद वो उहूद पर्वत को भी देखने गई। उन्होंने कुबा मस्जिद को भी देखा। उहूद पर्वत के पास भयानक लड़ाई हुई थी और कई इस्लामिक शहीदों के कब्र यहाँ पर है। वही कुबा को इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद माना जाता है। आपका क्या कहना है इस खबर पर, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इसी तरह की और इंटरेस्टिंग चीज़ों के लिए देखते रहिए Janhit Times.